हेलो दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों Windows 11 का 24H2 वर्जन बहुत सारे नए फीचर्स और अपडेट के साथ release ho chuka है और अभी भी काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि अपने सिस्टम के अंदर विंडोज़ 7 या विंडोज़ 10 का यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें शायद पता ही नहीं है कि वो अपने सिस्टम के अंदर Windows 11 का भी यूज़ कर सकते हैं। अब Windows 11 के लिए बहुत सारी मिनिमम रिक्वायरमेंट्स है, ये तो आपको पता ही है, लेकिन आप अनसपोर्टेड हार्डवेयर में भी Windows 11 को आसानी से चला सकते हैं और बहुत ही स्मूथली चला सकते हैं। आज हम इस एक बहुत ही सिंपल सा और बेसिक सा हार्डवेयर है जिसके अंदर 61 है, लैब केयर का मदरबोर्ड है, आठ जीबी की रैम लगा रखी है, दो सौ छप्पन जीबी की हमने इसमें nvme SSD लगा रखी है, कोर i5-2nd Gen का प्रोसेसर है। इसके अंदर हम Windows 11 का 24H2 वर्जन install करेंगे। और साथ में बहुत सारे लोगों के मन में ये भी डाउट होता है कि यार अगर हमने अनसपोर्टेड हार्डवेयर के अंदर Windows 11 install करी तो क्या हमें आने वाले जो अपडेट्स हैं, यानी कि जो फ्यूचर अपडेट्स हैं, वो भी क्या हमें मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें हम इस प्रैक्टिकल वीडियो के अंदर चेक करेंगे। तो चलिए आज की TechnoBaazi शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें Windows 11 की आईएसओ इमेज को Download करना होगा। तो हम यहाँ पर ओपन करते हैं हमारा क्रोम एंड यहाँ पर हम सर्च करेंगे Windows 11 Download. ओके, जो पहला ही लिंक आएगा ऑफिशियल माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट का होगा, ठीक है। यहाँ पर हम इसको ओपन करना है। अब देखो यहाँ पर आपको दो तरह के Download के ऑप्शन मिलते हैं। एक है इसका मीडिया क्रिएशन टूल, यहाँ पर आपको एक छोटी सी फाइल Download करनी होती है और उस फाइल की मदद से, उस टूल की मदद से आपकी Windows 11 के आईएसओ को Download किया जाता है। एंड सेकंड होता है डिस्क इमेज आईएसओ फाइल, ठीक है। अब बहुत से लोगों में कंफ्यूजन होता है कि यार इन दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों ही चीजें Windows 11 के आईएसओ को Download करती है, तो फर्क क्या है, तो वो मैं आपको बताता हूं। अब देखो यहां पर ये जो वाला एडिशन है, पहला वाला जो विंडोज है दोस्तों, ये है मीडिया क्रिएशन टूल से Download किया हुआ, ठीक है। एंड जो सेकंड वाला है ये है नॉर्मल डिस्क आईएसओ। तो आप यहां पर देख सकते हैं दोनों की जो साइज है दोस्तों, इसके अंदर काफी ज्यादा डिफरेंस है। अब ये डिफरेंस क्यों है वो भी मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले जो मीडिया क्रिएशन वाली जो फाइल है दोस्तों, इसको माउंट करते हैं। इसके हम सोर्स फोल्डर में जाते हैं। अब यहां पर जो इसकी मेन फाइल होती है जिसके अंदर विंडोज के सारे एडिशंस, अ, कवर किए हुए होते हैं, वो अगर आप देखेंगे तो यहां पर मिलती है आपको install dot E S D file, ठीक है। और इसका फाइल साइज जो देखेंगे आप यहां पर है अभी three point six four G B, ठीक है। तो ये ई एस डी फॉर्मेट है दोस्तों, ये बहुत ही ज्यादा हाईली कंप्रेस्ड फॉर्मेट होता है। ये डेटा की जो साइज है दोस्तों उसको 25% तक कंप्रेस ज्यादा कर देता है विम फॉर्मेट के भी मुकाबले में, ठीक है। एंड सेकंड आईएसओ जो कि डिस्क आईएसओ होती है उसको भी हम एक बार माउंट कर देते हैं, ठीक है। अब यहां पर आप सोर्स में जाएंगे और इसका अगर आप बेसिक जो install डॉट वाली फाइल होती है यहां पर आप ये आप देखेंगे तो इस, इसका फाइल साइज है दोस्तों, ठीक है, ये रहा।
इसका फाइल साइज आ रहा है 4.66 GB and इसका फाइल साइज आ रहा है 3.64 GB। तो ये डिफरेंस इसके अंदर देखने को मिलता है। तो अभी आपकी चॉइस है। एक मेजर डिफरेंस और होता है दोनों अलग अलग मेथड से Download की हुई आईएसओ फाइल्स के अंदर, वो है इनके अंदर इंक्लूड एडिशंस का। जहां पर मीडिया क्रिएशन टूल से अगर आप Download करते हैं तो आपको home edition, home single language edition, education edition और प्रो एडिशन, ये एडिशंस आपको मिलते हैं। वहीं पर अगर आपने डिस्क आईएसओ इमेज Download की है तो वहां पर आपको ये सारे एडिशंस तो मिलेंगे ही, साथ में आपको pro education edition and pro for work, work station edition भी एक्स्ट्रा देखने को मिलता है। तो ये भी एक मेजर डिफरेंस है दोनों तरह की आईएसओ फाइल्स के अंदर। तो यहां पर आपको ये दोनों में से जो भी मेथड आपको सूट करता है उससे इसको Download कर लेना है। एंड सेकंड थिंग, इस बार हमको Download करना होगा रूफस टूल। बहुत ही छोटा सा टूल है जिसकी मदद से आप विंडोज 7 से Windows 11 तक की जो आईएसओ है उससे आप बूटेबल पेन ड्राइव तैयार कर सकते हैं रूफस की मदद से। लेकिन Windows 11 के लिए इसमें और भी खास फीचर्स दिए हुए हैं जो कि Windows 11 की जो रेस्ट्रिक्शंस होती है उसको ये बाईपास करने के काम आता है। ठीक है, तो रूफस टूल भी आपको Download कर लेना है। ठीक है, अब दोनों चीजें हमारे पास Download हो गई है। इसके बाद हमें इंसर्ट करनी होगी आठ जीबी या उससे ज़्यादा की पेन ड्राइव। तो मेरे पास सिक्सटी फोर जीबी की पेन ड्राइव है, ये मैं कनेक्ट कर देता हूँ। एंड देन इसके बाद हमें ओपन करना है रूफस, तो राइट क्लिक करेंगे हम और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक करेंगे, येस पे क्लिक कर देते हैं। एंड देन इसके बाद यहाँ पर ये जो सेलेक्ट ऑप्शन है दोस्तों, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। एंड देन यहाँ पर हम विंडोज की आईएसओ इमेज को चूज करेंगे। तो मैं यहाँ पर ESD फॉर्मेट वाली चूज कर लेता हूँ, ओपन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर पार्टीशन स्कीम है दोस्तों, जीपीटी आ रही है, ये रहने देना है आपको। टारगेट सिस्टम जो है यूईएफआई नॉन सीएसएम, ये रहने देना है आपको। एंड देन इसके बाद ये जो वॉल्यूम लेबल है हम यहाँ पर इसको देते हैं Windows 11। देन इसके बाद कुछ भी चीज़ आपको नहीं छेड़नी है। एंड देन इसके बाद स्टार्ट पे क्लिक करना है। एंड इसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस आपके सामने आ जाते हैं और सभी पे चेक हो रखा है। तो यहाँ पर पहला जो ऑप्शन है ये Windows 11 की मिनिमम रिक्वायरमेंट को बाईपास करता है, remove requirement for four G B plus RAM, secure boot and TPM two point zero, ये हमें चेक रहने देना है। Remove requirement for an online Microsoft account, ये भी बिल्कुल चेक रहने देना है। Create a local account with user name, तो बिल्कुल हम ये रहने देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पर जो यूजर नेम देना चाहते हैं वो दे सकते हैं, आपका नाम या फिर एडमिन जो भी आप देना चाहें। ओके, तो बेसिकली जितने भी ऑप्शन है सब आपको चेक कर देने हैं। एंड देन इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। एक वार्निंग आती है कि भाई जो भी डेटा आपका पेन ड्राइव के अंदर है वो डिलीट हो जाएगा, तो मेक श्योर कोई भी इंपॉर्टेंट डेटा आपकी पेन ड्राइव में नहीं होना चाहिए। एंड देन इसके बाद ओके। बूटेबल पेन ड्राइव बनाने में कुछ मिनट्स का समय आपको लग सकता है, depend on your USB speed and pen drive speed. तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है और वेट कीजिए। तो हमने इस मदरबोर्ड को यहाँ पर सेटअप कर लिया है, एस एम पी एस कनेक्ट कर दी है, रैम लगा दी है और हमने यहाँ पर ये जो सेटअप तैयार किया है, अब इसके अंदर हम पेन ड्राइव को भी कनेक्ट कर देते हैं। तो ये है हमारी पेन ड्राइव और यूएसबी पोर्ट के ऊपर हम इसे कनेक्ट कर देते हैं। एंड देन इसके बाद हम इसे ऑन करते हैं। तो ये हमने हमारे सिस्टम को ऑन कर दिया है। टेम्परेरी बूट मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है एंड कंसिस्टेंट की जो हमारी NVMe SSD है उसके अंदर भी विंडोज़ 10 ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है जीपीडी पार्टीशन के अंदर, इसलिए यहाँ पर ये बूट ऑप्शन में दिखा रहा है विंडोज बूट मैनेजर में। हमें यहाँ पर बूट करना है पेन ड्राइव से, तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे UEFI प्लस पेन ड्राइव का नाम एंड देन एंटर। एंड इसके बाद हमारे सामने लैंग्वेज सेटिंग के ऑप्शन हमारे सामने आ चुके हैं। तो बाय डिफॉल्ट जो दो इसमें है वो हम रहने देते हैं एंड देन सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। एंड इसके बाद keyboard and input method next पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर दो तरह के ऑप्शन हमारे सामने आ रहे हैं सेटअप ऑप्शन के अंदर, install Windows 11 and repair my PC. जो Windows 11 का 23H2 सेटअप था दोस्तों, उससे ये वाला जो एनवायरनमेंट है ये काफ़ी डिफरेंट है। ऑप्शन कुछ सेम से ही है लेकिन सेटअप एनवायरनमेंट थोड़ा सा डिफरेंट कर दिया गया है। तो यहाँ पर एक और चेकबॉक्स दिया हुआ है आपको, I agree everything will be deleted including file, apps and setting. तो यहाँ पर आपको चेक करना होगा, तभी ये जो नेक्स्ट है ये हाईलाइट होगा। तो सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। इसके बाद हमको प्रोडक्ट की एंटर करनी है, अगर है तो कर दीजिए, नहीं है तो simple I don't have product key, इस पर आपको क्लिक करना है। एंड इसके बाद हमें एडिशन सेलेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पर Windows 11 का प्रो एडिशन सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड नेक्स्ट। इसके बाद लाइसेंस एग्रीमेंट हमारे सामने आ जाता है, तो एक्सेप्ट। अभी देखो यहाँ पर जो स्टोरेज डिवाइस के पार्टीशन शो कर रहा है, इसका भी एनवायरनमेंट काफ़ी चेंज हो गया है। पहले ये जो ऑप्शन थे दोस्तों ये नीचे आते थे और जो पार्टीशन है इनकी लिस्ट ऊपर आती थी, ठीक है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है यहाँ पर। तो हमें क्या करना है, हमें हमारी एसएसडी का जो पार्टीशन है उसको डिलीट करना है। तो ये जो जीरो नंबर की डिस्क है दोस्तों, ये हमारे सारे एसएसडी के पार्टीशन है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एंड जो डिस्क वन है ये हमारी पेन ड्राइव का पार्टीशन है, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। तो पहला ऑप्शन मैं सेलेक्ट करता हूँ एंड डिलीट पार्टीशन। इसके बाद disk zero partition one delete. Partition को डिलीट करते समय आपको ध्यान रखना है, अगर आपके सिस्टम में डेटा है, सी ड्राइव के अलावा भी कोई ड्राइव्स मौजूद है, तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि किस तरह से डेटा को बचाते हुए आप अपने सिस्टम के अंदर Windows 11 का इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। तो चैनल पे जाइए, वीडियो सर्च कीजिए और देखिए, आप अपना डेटा फॉर्मेट के ड्यूरिंग बचा भी सकते हैं। ओके, मैं यहाँ पर कंप्लीट फॉर्मेट कर रहा हूँ अपनी स्टोरेज डिवाइस को। तो ये पूरी अनअलोकेटेड स्पेस हो गई है। तो हमें यहाँ पर इसका पूरा एक नया पार्टीशन क्रिएट करेंगे। क्रिएट पार्टीशन पे हम क्लिक करेंगे और जो पूरी साइज है इस पर ही हम पूरा पार्टीशन नया क्रिएट कर देते हैं। तो इसके साथ ही ये एक EFI पार्टीशन, एक MSR पार्टीशन और एक हमारा विंडोज़ का पार्टीशन तैयार करेगा। और ये हो गया है सिस्टम, MSR और प्राइमरी पार्टीशन। तो हम प्राइमरी पार्टीशन को सेलेक्ट करेंगे एंड सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर हमको दिखा रहा है install Windows 11 pro and keep nothing, install. तो Windows 11 का इंस्टॉलेशन प्रोसेस अब चालू हो चुका है। आ, आपने देखा कि किसी भी तरह के यहाँ पर कोई रेस्ट्रिक्शंस हमारे सामने नहीं आई है, कोई एरर नहीं आई है, जो कि Windows 11 के जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो पूरी तरह से बाईपास हो चुकी है। अब इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद हमें ये भी चेक करना होगा कि क्या आने वाले अपडेट्स, फ्यूचर अपडेट्स हमें इसके अंदर मिलेंगे।
फाइल कॉपी होने के बाद जब फर्स्ट टाइम सिस्टम रीस्टार्ट होता है तो उसका जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है दोस्तों उसके अंदर भी चेंजेस हो गए हैं और ये ऐसा आ रहा है जैसे विंडोज़ अपडेट के बाद जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस आता है वैसा इंटरफेस सेटअप के अंदर आ रहा है। तो ये मेरे साथ तो हो रहा है, क्या आपके साथ भी ऐसा हो रहा है? कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। तो आगे बढ़ते हैं और सेटअप को कंप्लीट करते हैं। तो अब यहाँ पर हमारे सामने ऑप्शन आ गया है नेट कनेक्ट करने का, तो हम यहाँ पर करेंगे I don't have internet, click करेंगे और इसके बाद हमने रूफूस के अंदर सेटिंग की थी कि भाई जो यूज़र नेम है हमने ऑलरेडी दे दिया था, तो हमें यहाँ पर और कोई सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्ट उस यूज़र से लॉगिन होकर के हमारा डेस्कटॉप रेडी हो जाएगा। ओके, वाह, तो डेस्कटॉप हमारा यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके जो मिसिंग आइकन है ना यार, वो मेरे को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो मैं क्या करता हूँ, इसके जो मिसिंग आइकन है ना, सबसे पहले मैं वो लेकर के आता हूँ। तो थीम्स में जाते हैं हम और यहाँ पर डेस्कटॉप आइकन्स एंड then ये जो सारे आइकन्स है ये मुझे काफ़ी पसंद है यार, डेस्कटॉप पर ये रहे, यही मैं चाहता हूँ। ठीक है, तब आप देख सकते हैं, सबसे पहले मैं आपको इसकी प्रॉपर्टीज़ बता देता हूँ कि क्या कॉन्फ़िगरेशन का जो सिस्टम मैं यूज़ कर रहा हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं i5 2500 second generation का आई फाइव प्रोसेसर है और आठ जी बी की इसके अंदर रैम लगी हुई है और Windows 11 24H2 version का प्रो एडिशन हम यहाँ पर सक्सेसफुली इंस्टॉल कर चुके हैं। तो एक जो लास्ट चीज़ जो हमको चेक करनी है वो ये कि क्या अनसपोर्टेड हार्डवेयर के अंदर Windows 11 के इंस्टॉलेशन के बाद हमें अपडेट्स मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, तो वो भी चेक करते हैं। तो इसके लिए मैं इस सिस्टम के अंदर एक यूएसबी वाईफाई कनेक्ट कर देता हूँ। इंटरनेट हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। तो चलिए अब हम चलते हैं इसकी सेटिंग की तरफ और हम आते हैं सेटिंग के अंदर एंड then इसके बाद आते हैं विंडोज़ अपडेट्स और हम चेक करते हैं कि क्या कोई अपडेट है जो हमें मिल सकता है। तो यहाँ पर चार अपडेट ये बता रहा है और अपडेट हमारे Download होना स्टार्ट हो चुके हैं। तो इसका मतलब जी हाँ, आपको अपडेट्स भी मिलते रहेंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में इसी तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक इजाज़त दीजिए, गुड बाय, जय हिंद।